Kushinagar में देर शाम करीब 200 लोगों की जिंदगी पांच घंटे तक नारायणी नदी के बीच मझधार में अटकी रही। मामला बरवापट्टी थाना क्षेत्र का है, जहां खेती कर देर शाम घर लौट रहे 200 लोगों से भरी नाव नदी के बीच मझधार में फंस गई। इसके अलावा दो ट्रैक्टर ट्रॉली भी नाव पर मौजूद हैं। जानकारी के अनुसार रेता इलाके में खेती करके बड़ी नाव से सभी लोग घर लौट रहे थे। इसी दौरान शाम करीब सात बजे बीच मझधार में नाव का इंजन खराब होकर बंद हो गया, जिसके बाद लोगों की सांसें अटक गईं। आनन फानन में ग्रामीण पुलिस और स्थानीय तहसील प्रशासन को सूचना देकर बचाव में जुट गए।
तीन बजे से हम लोग घाट पर चढ़े थे।
हाँ हाँ।
तो जब घाट पर चढ़े थे, बीच में आया था तो इंजन खराब हो गया। उस पर करीब तीन सौ, साढ़े तीन सौ आदमी थे। उसको जान बचाने में प्रशासन लगी थी करीब चार बजे से, लेकिन उसको जान करीब ग्यारह बजे रात को निकाला, दूसरे घाटहा ले जाकर निकाला है। तो ग्यारह बजे रात से सभी लोग अपने अपने घर जा रहा है। जितना साइकिल, मोटरसाइकिल, उस पर दो ट्रैक्टर लदा हुआ है, सभी अभी नदिए में पड़ा है घाटा पर। हम लोग पैदल अपने घर करीब पाँच कोस छः कोस जा रहे हैं। इस रात को सुबह तक ले हो जाएगा जाने में।
क्या करने जाते हैं आप लोग नदी के उस पार?
क्या करें, मजबूरी है हम लोग के कि ये खेती बाड़ी सब जब वहीं पर है तो सरकार ऐसी अंधा है कि जो वहाँ पुल के निर्माण नहीं कराती है, पीपा नहीं बनवाती है बरवा पट्टी घाट पर।
माल मवेशी।
तो हम लोग के तो मजबूरी है जो अगर नहीं जाएंगे तो खाएंगे क्या।
हम्म।
वहीं मामले की जानकारी होते ही क्षेत्रीय विधायक और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय लल्लू भी मौके पर पहुंच गए और मोर्चा संभाल लिया। देर रात करीब 12 बजे तक दूसरी नाव से सभी लोगों को सुरक्षित निकाल लिया गया। इस दौरान अजय कुमार लल्लू ने शासन और प्रशासन पर संवेदनहीन होने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि वो इस क्षेत्र में पुल की मांग लंबे समय से कर रहे हैं, लेकिन शासन प्रशासन की ओर से कोई सार्थक पहल नहीं हो रही।
पूरा मामला।
देखिए, ये बरवापट्टी घाट है और लोग उस पार खेती करने मजबूरी वश जाते हैं, व्यवस्था पूर्वक जाते हैं। खेती से उनका संबंध है, रोजी रोटी का सवाल है, परिवार की उन्नति और विकास का सवाल है, इस नाते लोग खेती करने उस पार जाते हैं। यहाँ इस नदी पर पुल के लिए मैंने कई बार सवाल उठाया सदन में। सरकार संवेदनहीन है। शायद सरकार जागरूक रहती तो आज जो बार बार इस तरह की घटनाएं देखनी पड़ती है वो नहीं देखनी पड़ती। यहाँ स्थानीय लोगों ने अपने नाव को ले जाकर उस पार से लोगों को निकालकर यहाँ तक लाने का एक बड़ा प्रयास किया और मैं समझता हूँ कि सैकड़ों लोगों के जान को बचाने का काम किया। निश्चित तौर से सरकार संज्ञान ले और तत्काल यहाँ पुल का निर्माण कराए।
दरअसल इस इलाके में नदी पर पुल नहीं है, जिसकी वजह से लोगों को नाव पर सवार होकर नदी को पार करना पड़ता है। और ये कोई पहला मामला नहीं है जब Kushinagar में नदी के बीच मझधार में नाव फंसी हो। उम्मीद है कि शासन प्रशासन लोगों की परेशानियों की ओर ध्यान देगा और नदी पर पुल बनाने की कोई सार्थक पहल होगी, ताकि आगे से कोई अनहोनी न हो। पंजाब केसरी टीवी के लिए Kushinagar से अनूप यादव की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।